शांता जी, थोड़ा सा पीछे लौटूंगा। शिमला के रिज मैदान में आपने शपथ ली थी संस्कृत में, ये संस्कृत में शपथ लेने का ख्याल कैसे आया?
नहीं, ऐसे मन में एक, क्योंकि संस्कृत हमारी एक देव भाषा है, हमारा, हमारे इस देश की पूरी संस्कृति संस्कृत में है, तो संस्कृत के प्रति हमारा तो मन में इच्छा थी इसलिए, और मैं संस्कृत मैंने अपने स्कूल में पढ़ी भी है, तो इसलिए मेरी इच्छा थी मैं संस्कृत में शपथ ली मैंने।
कांग्रेसी बहुत नाराज़ थे आपसे कि रिज मैदान में शपथ ले रहे हैं, जबकि यहाँ तो प्रधानमंत्री आते हैं सिर्फ।
हाँ, उनकी नाराज़गी थी, लेकिन मैंने कहा इस प्रकार के एक बहुत बड़ा परिवर्तन देश में, प्रदेश में हो रहा है, तो वो उनकी आलोचना वगैरह थी, लेकिन हमने किया उसको।
आपने कई विकास कार्य गिनवाए, बास्पा का जिक्र किया, बास्पा प्रोजेक्ट का, लेकिन उसी प्रोजेक्ट के चलते बिजली कर्मचारी आपसे बहुत नाराज़ हो गए थे और नाराज़गी फिर बिजली विभाग से सारे विभागों में फैल गई और लोग कहते हैं, राजनीतिक पंडित कहते हैं कि उसका खामियाजा आपको सत्ता गंवा के भुगतना पड़ा, आठ सीटों पर पहुंच गए।
देखिए, हुआ क्या कि जब हमने ये निर्णय किया कि हम बिजली उत्पादन में प्राइवेट सेक्टर को लाएंगे, और हमारे इस निर्णय को दिल्ली की सरकार ने भी स्वीकार किया, तो पता नहीं विपक्ष ने वर्ग लाया और सरकारी कर्मचारी, विशेषकर बिजली विभाग के कर्मचारी नाराज़ हुए और उन्हें स्ट्राइक कर दी। तो मैंने उनको बुलाया, मैंने कहा आप अपनी कोई व्यथा है, कोई सैलरी की बात है, उसकी बात है, वो मुझसे करो। कहने लगे आपने प्राइवेट सेक्टर को बुला लिया। मैंने कहा देखो, ये नीति का प्रश्न है, ये सरकार, आपको क्या फ़र्क पड़ता है इससे? सरकार के पास तो पैसा नहीं है, सरकार के पास पैसा नहीं है। इक्कीस हज़ार मेगावाट himachal pradesh की क्षमता है, इस क्षमता का दोहन हम एक हज़ार साल तक भी नहीं कर सकते अपने पैसे से। तो प्राइवेट सेक्टर आएगा, वो भी बनाएगा, हम जितना करेंगे हम भी करेंगे। लेकिन किसी ने मेरी बात सुनी नहीं और स्ट्राइक बीस पच्चीस दिन से आगे जब चली गई तो फिर मुझ पर दबाव तो पड़ा नेताओं का कि भी जैसे तैसे समझौता करो। मैंने कहा देखो, आज उस वक्त क्या होता था himachal pradesh में, himachal pradesh स्ट्राइक्स का प्रदेश था, और यहाँ तक हालत थी कि अधिकतर सरकारी कर्मचारी शिमला उस क्षेत्र, उनके सेब के बागीचे थे। तो यहाँ तक भी होता था कि जब सेब के बागीचे में काम ज़्यादा है, छिड़काव करना है, तो दस पंद्रह दिन की स्ट्राइक कर दो, बागीचे में अपना काम करो, वापस आओ, समझौता, तनख्वाह मिल जाती थी। बहुत स्ट्राइक्स होती थी यहाँ पर, बहुत बड़ा परेशान थे लोग भी और सरकार भी। तो मैंने कहा यार ये रोज़ की परेशानी बर्दाश्त नहीं होती। फिर हमने बचा कि एक वक्त श्री मुखर्जी मेरे मुख्य सचिव थे, उनसे मैंने बात की, क्या सर आपकी बात ठीक है। मैंने कहा इस पर हम झुकेंगे नहीं। तो मैंने कहा ठीक है, तुम्हें स्ट्राइक करने का अधिकार है। तो हमने फिर नो वर्क नो पे लागू कर दिया। हमने कहा काम करते हो इसलिए वेतन मिलता है, बिजली बंद करने का, नारे लगाने का, सरकार का मुर्दाबाद करने का, वेतन बिल देने का कहीं कोई प्रावधान नहीं है। तो हमने वो लागू किया, लागू किया और हम बिल्कुल झुके नहीं। उसके बाद उनको झुकना पड़ा, उनको समझौता करना पड़ा, लेकिन उसकी कीमत हमने ज़रूर चुकाई। उसकी कीमत चुकाई बोल के मुझे याद है कि दिल्ली के हमारे कुछ नेताओं ने मुझे कहा कि भाई ये मत करो। शायद अरुण जेटली किसी ने कहा कि देखो क्या शब्द प्रयोग किए थे, it is good governance but bad politics. मैंने कहा I stand for governance, I stand for governance. देश का भला जिसमें है उसके लिए अगर कुछ कीमत चुकानी पड़ती है तो मैं चुकाऊंगा। मैं अरुण शौरी का धन्यवाद करना चाहूँगा। मैं इनको जानता नहीं था, वो इंडियन एक्सप्रेस के संपादक थे, उनको जब पता लगा बड़े खुश हुए और वो आए शिमला में और एक एनजीओ पता नहीं कौन था, उन्होंने उनका कार्यक्रम आयोजित किया और उस कार्यक्रम में उन्होंने मेरे स्टैंड की सराहना की। बल्कि शायद उन्होंने कहा कि भाई देश के लोगों इसकी सराहना करो, इसने पहली बार कोई अच्छी बात कही है, वर्क कल्चर लाए बिना देश खड़ा नहीं हो सकता। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। लेकिन कुल मिलाकर के गवर्नेंस की दृष्टि से बहुत बढ़िया था, लेकिन फिर अगले चुनाव में हमको उसकी कीमत तो चुकानी पड़ी। वैसे अगले चुनाव में जब हमारी हार हुई, सीटें बहुत कम आई, तो बहुत लोगों ने मुझे कहा, तो मैंने एक बात कही, मैं क्या देखिए जीत और हार के कई कारण होते हैं, इस बार के हार के और भी कई कारण हैं, लेकिन ये भी अगर कोई कारण हो तो मुझे कोई मलाल नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। और मैंने कहा मुझे याद दिया रहा, किसी विचारक की एक उक्ति है, some defeats are more glorious than victories. तो मैंने कहा डिफीट क्यों हुई? क्योंकि सिद्धांत के सवाल पर हमने एक स्टैंड लिया जिसका देश को लाभ होगा, प्रदेश को लाभ होगा। तो मैंने कहा इस, इस हार से मुझे कोई चिंता नहीं है, ये हार भी बड़ी ग्लोरियस है, गौरवान्वित है, लेकिन राजनीतिक लोगों को लगा कि पार्टी के लोगों को लगा इसका नुकसान हुआ। और बाद में यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया था, गया था और बाद में आज तो पूरे देश ने इसको स्वीकार किया है। अब वर्क कल्चर लाए बना, मैंने कहा कि देश प्रदेश तरक्की नहीं कर सकता।
उन्नीस सौ तिरानवे के चुनाव और उसके दो बरस बाद एक नया पार्टी महासचिव himachal pradesh का प्रभारी बनता है, नरेंद्र मोदी। और आपके और नरेंद्र मोदी के उस दौर के टकराव के किस्से बाईस बरस बीतने के बाद भी सुनाए जाते हैं। मैंने जो सुना वो मैं आपको बताता हूँ कि नरेंद्र मोदी मिलने आए तो शांता जी के दिनचर्या की दो फिक्स चीज़ें थीं, एक सुबह योग और एक दोपहर की डेढ़ दो घंटे की नींद। तो बताया गया कि शांताकुमार जी सो रहे थे, नरेंद्र मोदी आए तो खबर कर दी गई कि सो रहे हैं या शायद मिलना नहीं चाहते होंगे, तो मोदी गुस्से में चले गए ये कह के कि कह दीजिएगा कि मोदी आया था। सच्चाई है सर इन सब चीज़ों में?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। ये घटना पहली बार मुझे पता लग रही है, पता नहीं कहाँ बातें, बहुत सी बातें घड़ी जाती हैं, लोग चर्चा करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। नरेंद्र मोदी जब प्रभारी थे तो उनके साथ हमारे सामान्य संबंध थे। ये ठीक है कि धीरे धीरे उनको लगा कि भाई अगला जो सारा यहाँ का नेतृत्व है वो धूमल जी को देना चाहिए, उसके कारण कभी कभी कुछ लोगों में मनमुटाव हुआ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। बल्कि मेरे पारिवारिक संबंध, मुझे याद है मेरी बेटी की शादी जब हुई थी तो नरेंद्र मोदी जी विशेष रूप से दिल्ली से पालमपुर आए थे। ऐसी कोई बात नहीं थी। हाँ, ये ठीक है कि मैं उन दोनों थोड़ा सा राजनीति से थोड़ा इधर, फिर जब मुझे पार्लियामेंट की बात कही तो मैं थोड़ा उधर हो गया। इस प्रकार का कोई बहुत बड़ा टकराव उन दोनों मोदी जी के साथ बिल्कुल लेना, बिल्कुल लेना।
दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे ज्वालामुखी गीता भवन एक मीटिंग हुई। आप थे, प्रेम कुमार धूमल जो उस वक्त पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष थे, सांसदी का चुनाव हार चुके थे वो, और ओपी कोहली थे शायद मेरे ख्याल से, और नरेंद्र मोदी। क्या हुआ था उस मीटिंग में? बड़ी कहानियाँ सुनाई जाती हैं सर उस मीटिंग की कि शांता जी नाराज़ हुए, उन्हें लगा कि मान मनव्वल होगी, पर मोदी ने कुछ और कह दिया।
नहीं, ऐसा था कि शायद प्रदेश अध्यक्ष बनाने की बात थी और उसमें हम सब लोग किसी और को प्रदेश अध्यक्ष बनाना चाहते थे, शायद बाकी लोग किसी और को बनाना।
आप किसका नाम प्रपोज कर रहे थे सर?
हाँ, मैं अपना नाम नहीं लेना चाहता। तो उस प्रकार का कोई आपस में था, इसलिए फिर वो मीटिंग में झंझट हुआ। पर्यवेक्षक के रूप में कोहली जी आए थे तो मीटिंग ठीक ढंग से नहीं हो सकी। और उसके बाद फिर ये हुआ कि आ, मेरे कुछ सहयोगी 25-26 लोगों को पार्टी से ही सस्पेंड कर दिया गया। आ, पार्टी से ही सस्पेंड कर दिया गया और फिर उनका अध्यक्ष बन गया और चलता रहा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ।
पार्टी का संस्थापक व्यक्ति, पार्टी का मुख्यमंत्री रहा दो बार, आपके सहयोगी अटल आडवाणी दिल्ली में संगठन चला रहे हैं और आपके लोगों को बर्खास्त कर दिया गया है, ये कैसे मुमकिन हुआ? ये तो नरेंद्र मोदी की वजह से ही हुआ होगा।
पता नहीं कैसे हुआ, मुझे भी सस्पेंड कर दिया गया।
आपको सस्पेंड कर दिया गया था।
आडवाणी जी बहुत परेशान हुए थे, फिर वो सस्पेंशन ख़त्म हुई थी।
क्या थी इस टकराव की पृष्ठभूमि? ऐसा क्या था कि जिस आदमी ने तीन दशक में पार्टी खड़ी की, चार दशक प्रचारक रहा, पंच से सफर शुरू किया, उसके सस्पेंशन की नौबत आ गई?
बात ये कि मैं तो इतना ही जानता हूँ कि हम लोगों को लग रहा था कि ये होना चाहिए और वो जो दूसरे लोग हमारे मित्र थे वो वैसा नहीं चाहते थे। तो सस्पेंशन हुई, फिर चुनाव रह गया, फिर शायद नॉमिनेशन हुआ। उन सारी बातों के बारे में मैं अधिक कहना नहीं चाहता।
शांता जी, आप बुज़ुर्ग हैं, मैं बहुत ही छौना हूँ आपके सामने, पर मुझे सिद्धांतवादी बुज़ुर्ग राजनेताओं की कई बार ये चुप्पी अखरती है कि क्योंकि तारीख रची जा रही है, लिखा जा रहा है, है ना, ये इंटरव्यू हो रहा है, ये भी आगे चल के एक दस्तावेज के रूप में होगा, तो पता तो रहना चाहिए ना कि क्या राजनीतिक हालात थे, मूल्यों का क्या टकराव था ऐसा कि ये हुआ।
नहीं, देखो ना, मुझे तो इतना ही मालूम है कि हम किसी और को बनाना चाहते थे और हमारे मित्र किसी और को बनाना चाहते थे। टकराव मेरे लिए तो केवल यही था। और देखिए, ऐसा ना कि अभी मैं राजनीति में हूँ, <laughs> राजनीति छोड़ दूंगा तो शायद और बहुत कुछ कह सकूंगा।
कह सकूंगा। आपको ऐसा क्यों लग रहा था कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आ, जब चुनाव होंगे तो भाजपा सत्ता में नहीं आ पाएगी, और शायद यही देखते हुए भाजपा के इसी आंतरिक विभाजन को देखते हुए वीरभद्र ने नौ महीने पहले चुनाव करवा लिए थे। आपको अक्सर कोट किया जाता है कि मैं हार का ठीकरा अपने सर पर नहीं फोड़ना चाहता, उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव।
नहीं, ऐसा लग रहा था उस वक्त, और उस वक्त जो लगा था वो मैंने कहा था।
फिर आप केंद्र में चले गए और खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री बने थे आप।
हाँ, केंद्र में मुझे सबसे पहले फूड मिनिस्टर बनाया था और उसके बाद वेंकैया नायडू जी जब पार्टी के लिए मंत्रिमंडल छोड़कर आए तो उनका विभाग जो ग्रामीण विकास है वो मुझे दिया गया था।
जब आपने अंत्योदय योजना का जिक्र किया तो यशवंत सिन्हा बड़े नाराज़ हुए थे, बोल रहे थे ये तो सरकारी खजाने पे बोझ है। क्या क्या बहस हुई थी आप लोगों की कैबिनेट मीटिंग में?
नहीं, देखिए, मैं राजनीति में हूँ लेकिन लेखक हूँ, भावुक बहुत हूँ। जब फूड मिनिस्टर था तो एक समाचार मैंने पढ़ा, शायद सैंपल सर्वे की रिपोर्ट या क्या, कि भारतवर्ष में गरीबी की रेखा से नीचे तो छत्तीस करोड़ है, लेकिन शायद दस करोड़ लोग इतने गरीब है कि रात को भूखे पेट सोते हैं। और संयोग ऐसा हुआ कि मैं खबर पढ़ रहा था, थोड़ी देर के बाद ना प्रकाश सिंह बादल जी का फ़ोन आया पंजाब के, और बड़े गुस्से से मेरे से बड़ा उनके पाया के संबंध है, कहते जी ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ गोदाम भरे पड़े ਨੇ, ਅਸੀਂ नई प्रोक्योरमेंट करनी है, कि आप यहाँ से अनाज उठाते क्यों नहीं? दो रुपये किलो गेहूँ, तीन रुपये किलो चावल दिया जाए। योजना बना करके मैं मंत्रिमंडल में लाया। तो उन दिनों यशवंत सिन्हा जी ये कह रहे थे कि आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब है, बचत करो, बचत करो। उस पर वो वित्त मंत्रालय काम कर रहा था। तो उन्होंने कहा कि इतना बड़ा, इतने हज़ार करोड़ रुपए का बोझ जो है ये तो सहा नहीं जा सकता। तो उन्होंने उसमें अपने उस यानी वित्तीय पॉइंट ऑफ व्यू से उसका विरोध किया उन्होंने। तो फिर मुझे एक अधिकारी ने कहा, तो मैंने कहा अटल जी ठीक है, अगर तो इसको आप रिजेक्ट मत करिए, डेफर करिए, अगली बार विचार कर लेंगे। चलिए, इतने में एक समाचार बाहर आ गया था और मुझे पता नहीं हिंदुस्तान टाइम या किसी में कुछ दिनों के बाद समाचार आया कि शांताकुमार गरीबों के लिए एक बहुत बढ़िया योजना लाना चाहते हैं, यशवंत सिन्हा उसका विरोध कर रहे हैं। <laughs> और वो बात चलती रही चलती रही। दूसरी बार अटल जी के कहने पर मैंने फिर योजना लाई तो फिर उसका विरोध हुआ। फिर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर बना आडवाणी जी की अध्यक्षता में दो चार महीने, उसने भी मेरा समर्थन करके योजना का समर्थन किया, लेकिन योजना स्वीकृत नहीं हुई मंत्रिमंडल के अंदर। मैं उन दोनों बहुत परेशान था। मैं अनाज के भंडार भरे पड़े हैं, लोग भूखे रात को सो रहे हैं, ये क्या है? तो अटल जी के जन्मदिन पर, शायद दो में अटल जी के जन्मदिन पर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्घाटन, और मैं बैठा हुआ हूँ, पाँच सात दिन शायद बाकी हैं। एक समाचार आया, काला हांडी में भूखमरी से तीन लोग मर गए। बहुत परेशान। मैंने समय लिया अटल के, मैं कहा अटल जी समाचार पढ़िए, बड़े भावुक है अटल जी। क्या मतलब तुम्हारा? मैं कहा बुरा तो नहीं मनाएँगे। मैंने कहा आप और मैं अपराधी हैं। तो क्या मतलब? अटल जी आप प्रधानमंत्री, मैं खाद्य मंत्री, अनाज के भंडार भरे पड़े, चूहे खा रहे हैं और गरीब भूख से मर रहा है, अपराधी नहीं तो क्या है? वो चुप हो गए। मेरे साथ उनके बड़े निकट के संबंध थे, ऐसे मौके पर चुप हो जाते तो उनकी आंखें सजल हो जाती थी। मैं कहा अटल जी क्या ही अच्छा हो, पच्चीस दिसंबर आपके जन्मदिन पर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के साथ मेरी योजना भी शुरू कर दो, अपने दब कर दो। <laughs> मैंने कहा जरा यशवंत सिन्हा जी को क्या दो। उन्होंने फोन मिलवाया और कहा यशवंत जी वो जो शांताकुमार की योजना है ना वो भी शुरू करनी है पच्चीस को। फोन रख दिया। <laughs> बाद में मैं गया, मैंने यशवंत जी को फ़ोन किया तो हंसी में कहा यार तुमने मनवा ही ली योजना तो। अच्छा फिर जाते मुझे कहा, कहा तैयारी है ना तुम्हारी? मैं कहा चिंता ना करो। तो हम बैठे और मेरे ख्याल में रात रात बैठ करके अधिकारियों को बैठाया, तीन चार दिन का तो पूरी योजना की तैयारी की और उस योजना के साथ यानी कैबिनेट की मंजूरी के बिना शायद इतनी बड़ी योजना पहले कभी लागू नहीं हुई थी। कैबिनेट में दो बाद में छः महीने के बाद उसकी स्वीकृति। तो एक, एक सरित व्यक्ति, संवेदनशील प्रधानमंत्री और प्रभु कृपा से मैं भी संवेदनशील हूँ। उस संवेदनशीलता के कारण इतना बड़ा निर्णय देश के हित का हुआ वहाँ पर। और और हमारी जो अंत्योदय अन्न योजना थी वही बाद में जो फूड सिक्योरिटी योजना है उसका आधार बनी वो। तो ये एक बहुत बड़े बड़े प्रसन्नता है कि अटल जी की जगह कोई और प्रधानमंत्री होता तो वित्त विभाग की मंजूरी के बिना कभी इस योजना को स्वीकार न करता।
The Lallantop के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।